मैंनन्द विस्व कर्मा आपके अपने यूटूब चैनल पर स्वागत करता हूँ दोस्तों हम आप लोगों के बीच जोन पूर जक्सन का अपडेट लेकर क्या चुके हैं जोन पूर जक्सन के पार्ट वो में हम आपको दिखाएंगे प्लेटव संक्यच चुका का संपूर अपडेट प्लेटव संक्यच च्छा पर जो तीसर आला नया फू creativity है उस पर किटना पर्षेंट काम हो चुका है इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारे देंगे इसके साथ ही प्लेटफम संक्य अच्छा का तस्वीर दिन प्रते दिन बदलता हुआ नजरा रहा है वीडियो में आप लोग इंड तक बने रहेगा और चनल पर आप लोग फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो चनल को लाइक, शियर, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे तो लेट ना करते हुए आज का ब्लॉग स्टाट करते हैं जोन पूरिजक्सन के पार्ट टू में हम आपको दिखाएंगे प्लेटफरम संक्य च्छा का संपूर अपडेट अभी हम प्लेटफरम संक्य पांच पर हैं और वो रहा प्लेटफरम संक्य च्छा अब हम चलते हैं प्लेटफांसंग के च्छा पर और आपको दिखाते हैं च्छा का समपूर अपडेट प्लेटफांसंग के च्छा पर हम आपको दिखाएंगे तीसरे वाले नया फुटोबर बीज का काम कितना परसेंट हो चुका है और पहला और दूसरा अला जो नया फूटोबर भीज है उस पर कितना काम हो चुका है तो सारा अपडेट हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे वीडियो आप लोग इंड तक देखेगा वीडियो आज का काफी मज़दार होने वाला है हमारा एक नया फेस्बूक पेज है आप लोग चैनल पर विजिट करके हमें वहाँ पर भी फालो करिए वहाँ पर भी हम आपको नए नए अपडेट देते रहते हैं प्लेटफरम संख्या 5 पर यहाँ पर चोटा चोटा सेट बनाए गया है लाश्ट में एक ट्वालेट प्रसाधन भी बनाए गया है और एक बोट लगा हुआ है इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं प्लेटफरम संख्या 6 पर अभी हम बिलकु लाश्ट समापती पर हैं प्लेटफरम संख्या 6 पर यहाँ पर काफी सारे सिमेंट के इट रखे गया हैं वाइट और रेट कलर के अभी हम आपको दिखाते हैं नजदिक से दिखा कर और यहाँ पर मेरे इसाब से एक नया सौचाले बनाए गया है यह भी पूरे तरिके से बनकर कंप्लेट है पेंटिंग उन्टिंग का कार है कंप्लेट कर लिया गया है तो यहाँ पर अभात का और वाइट रंग का इट रखा हुआ है और मेरे इसाब से यह जो दिख रहा होगा यह हमको लग रहा है टावर वैगन सेड है बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा ये क्या है जो बना है रेट कलर का मेरे इसाब से टावर वेगन से डोगा जो कि प्लेट हम सिंग के च्छा के बैक साइड में बनाए गया है लाश्ट समाती पर प्रेटवं संग के छोपष पर अभी काम जो है जारी है क्योंकि यहां पर काफी सारे material बिख्रे पड़े हुए है यहां पर लाल बालू और वहां पर महीन महीन किट्टिया पड़ी हुई है और प्रेटफम संगे च्छा पर हर जगा पर छोटे छोटे सेड और बूत बनाएं गया है हर जगा पर ये बूत यहाँ पर दिख रहा है और एक छोटा सा सेड बनाए गया है छोटा छोटा सेड तीन चार बना दिया गया है च्छा पर और अभी हम चलेंगे प्लेट हम संग के च्छा पर तीसरे वाले नए फोटो बर्विश का काम दिखाएंगे इस पर अभी नालियों को बनाने का काम चला है यह दिवाले अभी नई नई त्यार की जा रही है और दिवालों को अभी त्यार के जा रहा है इसके साथ ही नालियों को भी बनाने का काम सुरू कर दिया गया है प्लेट हम सेंग के च्छह पर यहाँ पर कुछ छुटा हुआ है दिवालों को बहुत ही जल ढलाए करके इसको भी कम्पलीट कर लिया जाएगा प्लेट्फम सेंगे च्छ पर ये जो एंगल बना हुआ है इस एंगल पर जो है ये पट्टी लगाई गई है ये पट्टी प्लेट्फम सेंगे च्छ पर लगाई जा रही है पूरा लास्ट समाती पर और ये रहा दूसरा वाला नया फूटोबर विज अभी हम इसके पर सीधा आप फ्लेप कार्ट पर विजिट कर जाएंगे अगर आप लोग को पोड़क्ट अच्छा लगता है तो आप वहां से बाई कर सकते हैं और यह रहा दूसरा वाला नया फूटोबर विज अब हम प्लेटफरम सेंके च्छाओ का जो दूसरा वाला नया फूटोबर विज बना हुआ है उस पर अभी हम चड़ रहे हैं और यहाँ पर सीडियो पर पूरी तरीके से मार्बल की बिचाई का काम हो चुका है और जो सेड बना हुआ है नया वाला इस फीव पर इस पर पहले हम आपको दिखा थे पिछले वीडियो में वहाँ पर वाइरिंग का काम हुआ था सिर्फ अभी तो फिलाल यहाँ पर लाइटो को भी लगा दिया गया है और हर जगा पर नय वाले फूटो बर बिच पर लगा दिया गया है लाइटो को तो लाइटो का काम आप देख सकते हैं वहाँ पर कम्प्लीट हो चुका है पूरी तरीके से यह लाइटे दिख रही होंगी हमारा एक नया फेस्बुक पेज है आप लोग चैनल पर विजिट करके हमें वहाँ पर भी फालो करिए और हमसे जूड़ी आए ताकि हम आपको नए नए अपडेट देते रहते हैं विडियो आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सेर, सस्क्राइब करिए यह सीडी प्लेटफरम संक्या दो और तीन को कनेट करती है इस पर भी पूरी तरीके से लाइटों को लगा दिया गया है और यह मसीन दिखरी होगी इस मसीन के त्वारा वेल्लिंग का काम अभी नए फूट ओबरवीज पर चला है तो अब हम चलते हैं प्लेटफरम संक्य अच्छा का आपडेट आपको दिखाते हैं और कितने सारे परिवारतन हो चुके हैं प्लेटफरम संक्य अच्छा पर जो तीसरा वाला नया फूट ओबर बीज है उस पर काम काफी तेजगती से किया जा रहा है अभी हम वहाँ पर चलेंगे और आपको दिखाते हैं आने वाले समय में यह जितने भी आपको पिलर दिख रहे होंगे यहाँ पर नय नय सेट का निर्माण कार किया जाएगा अभी हम चलते हैं पहले वाले फूट ओबर बीज पर और पहले वाले फूट ओबर बीज का भी हम आपको कुछ व्यू दिखाएंगे इससे पहले तीसरे नय फूट ओबर बीज का हम आपको काम दिखा देते हैं च्छाइदार होता ये पेड़ पौदा कर्मियों के समय में काफी रहत मिलती है और इसको अभी घेरने का काम चला है इटों से अभी इसकी जोड़िया चल लई है और वहाँ पर उसको पूरी तरिके से जो पेड़ है उसको घेर दिया गया है काफी सुन्दर लग रहा है गोलाकार में उसको घेर दिया गया है इट से लगा कर और ये जो आपको ढाचा दिख रहा होगा नए-नए पटियों को ढाला जा रहा है बना कर प्रेटफरम से के च्छा के बैक साइड में बना जा रहा है नए पटियों को और इसको पूरा गोल आकरिती में इसको घेर दिया गया है काफि सुन्दर लग रहा देखने में और ये रहा प्लेटफार्म संक चा का तीसरा वाला नया फूटो बरविज तो इस पर ढलाई करके यहां पाभी छड़ किसी को लगा दिया गया है बहुत जल इस पर नय नय पिलर को त्यार किया जाएगा काम इस पर अभी चला है वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सेर, सस्क्राइब करिए और अभी हम चलेंगे पाले वाले फूटो बरविज का भ्यू दिखाएंगे तो ये रहा पाला वाला फूटो बरविज, अभी हम इसके उपर चड़ेंगे और आपको दिखाएंगे, इस पर कितना परसेंट काम हो चुका है तो पाले वाले फूटो बरविज पर, पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया था इस पर इस पर पेंट किया जा रहा था, सिल्वर कलर का फिलाल इस पर पूरी तरीके से कंप्लेट कर लिया गया है और काफी चम चमा रहा है, पहला वाला फूटो बरविज और इस पर भी पूरी तरीके से मार्बलो की बिछाई का काम कंप्लेट कर लिया गया है और इस पर भी नई नई लाइटों को लगा दिया गया है ये नई नई लाइटी आपको दिख रहे होंगी ये CD प्रेटफरम संगे 4 और 5 को कनेट करेगी और ये CD प्रेटफरम संगे 2 और 3 को कनेट करेगी जो पहला वाला फूटोबर भी है और यहाँ पर भी पूरी दरीके से लाइटों को लगा दिया गया है यह लाइटी हर जगप पर लगी हुई है और यहाँ पर भी लाइटों को लगा दिया गया है मार्बलों की बिछाई होने से जो वर्बिज बना हुआ है फूटो वर्बिज उसकी सोभा काफी बढ़ गई है और काफी लंबा चोड़ा बनाया गया है नया फोटोबर विज ऐसे ही प्लेटफरम संख्या छह पर तीसरा वाला नया फोटोबर विज को बनाया जाएगा और लगता है उसी पर नया लिप्ट और एसकेलेटर बनाया जाएगा जब उस पर काम होगा तो हम आपको बताएंगे और अब हम आपको नए बिल्डिंग का काम दिखा देते हैं कुछ हम अपने वीडियो की समाती यहीं से करेंगे वीडियो आप लोग को ऐसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है चैनल को लाइक सियर सस्क्राइब करिए तब तक मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ